कुछ चटपटा खाने का मन हो और चाय के साथ समोसे मिल जाए तो उसकी बात ही कुछ और होती है। और घर पे बने हुए समोसे जितने हेल्दी होते हैं उतने ही टेस्टी होते हैं। तो आज इस वीडियो में मैं सारे टिप्स और ट्रिक्स बताऊंगी जिससे कि आप एकदम हलवाई जैसे खस्ते समोसे बना सकते हैं। ये देखिए, ये हमारा Samosa कितना खस्ता बना है, आप वीडियो में देख सकते हैं। ये कितना ही क्रिस्पी है और इसमें आलू भी बहुत कम है और इसकी ऊपरी लेयर बहुत ही खस्ता है। आप इस वीडियो को आखिरी तक ज़रूर देखें और सारे टिप्स और ट्रिक्स फॉलो करते हुए अगर आप समोसे बनाएंगे तो आपके भी समोसे एकदम हलवाई जैसे बनेंगे। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने लिया है दो कप मैदा। अब इसमें जाएगा एक छोटा चम्मच अजवाइन। अजवाइन को इस तरीके से हथेली में लेके क्रश करके डालें तो उससे फ्लेवर अच्छा आता है। और इसमें जाएगा एक छोटा चम्मच नमक, एक चौथाई चम्मच ऑयल। जितना हम मैदा लेंगे उसका वन एट्थ पोर्शन हमें ऑयल लेना है। यहाँ पे दो कप मैदा मैंने लिया है और एक चौथाई कप ऑयल डालना है। अब इन सभी इंग्रेडिएंट को हम हाथों से अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। ये स्टेप बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसे हमें तब तक मिक्स करना है जब तक कि ऑयल मैदे में अच्छी तरीके से मिक्स ना हो जाए। इस तरीके से दोनों हथेलियों के बीच में रब करते हुए हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। ये मैंने मैदे को अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया। मोयन चेक करने के लिए आप इस तरीके से मुट्ठी बांध के देख सकते हैं, ये हमारा इकट्ठा हो जाना चाहिए। अब हम इसमें हल्का गुनगुना पानी डालते हुए इसका एक डो रेडी कर लेंगे। आप चाहें तो नॉर्मल पानी का भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मैं हल्का गुनगुना पानी यूज़ कर रही हूँ। इसे हमें बहुत ज़्यादा नहीं गूंथना है और ना तो इसका डो बहुत सॉफ्ट होगा ना बहुत हार्ड होगा। सॉफ्ट तो बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। अगर हमारा सॉफ्ट हो गया तो हमारे समोसे की ऊपरी लेयर क्रिस्पी नहीं बनेगी। ये देखिए, ये डो हमने बना के रेडी कर लिया है। अब डो को हम आधे घंटे रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे और जब तक हमारा डो रेस्ट कर रहा है चलिए तब तक हम समोसे के लिए आलू की तैयारी कर लेते हैं। उसके लिए एक कढ़ाई को हम गैस पे रख देंगे और हम इसमें डालेंगे डेढ़ चम्मच ऑयल। ऑयल को अच्छी तरीके से गर्म हो जाने देंगे। ऑयल के गर्म हो जाने के बाद इसमें हम डालेंगे एक छोटा चम्मच जीरा, एक बड़ा चम्मच खड़ा धनिया। इसका समोसे में बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। अब इन दोनों को हम थोड़ी देर पका लेंगे। ये धनिया और जीरा हमारा हो गया है। अब इसमें डालेंगे दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च, तीखा आप अपने स्वाद अनुसार डालें। तीन चार लहसुन की कलियां जिसे बारीक बारीक चॉप कर लिया है। आधा इंच अदरक, इसे भी मैंने बारीक चॉप कर लिया है। आप चाहें तो इसे कूट के भी डाल सकते हैं। अब इन सभी को हम थोड़ी देर पका लेंगे। हम लहसुन और अदरक को अच्छी तरीके से पका लेंगे क्योंकि इसका फ्लेवर आलू में बहुत ही अच्छा लगता है, तो आप इसे अच्छी तरीके से पका लें। ये मैंने लहसुन और अदरक को अच्छी तरीके से पका लिया है। अब इसमें मैं डाल रही हूँ आधा कप उबला हुआ मटर। आप मटर को पहले हल्का उबाल लें तो इससे मटर बहुत जल्दी पक जाएगा और इसे भी हम थोड़ी देर पका लेंगे।
ये मटर को लगभग दो तीन मिनट पका लिया है। ये मटर एकदम अच्छी तरीके से पक गया है। अब इसमें जाएगा एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर। हमने यहाँ पे हरी मिर्च का भी यूज़ किया है तो लाल मिर्च का मैं कम यूज़ कर रही हूँ। आप अपने स्वाद अनुसार मिर्च की क्वांटिटी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब हम इसे थोड़ी देर रोस्ट कर लेंगे। ये लगभग थोड़ी देर पका लिया है। अब यहाँ पे मैं एक चौथाई कप मूंगफली डाल रही हूँ। आप यहाँ पे मूंगफली की जगह काजू भी यूज़ कर सकते हैं। ये टोटली आपके टेस्ट के ऊपर डिपेंड करता है कि आपको समोसे में मूंगफली अच्छा लगता है या काजू। मुझे मूंगफली अच्छा लगता है तो यहाँ पे हम मूंगफली डाल रही हूँ। और इसमें जाएगा एक छोटा चम्मच नमक। और इसे वापस से हम थोड़ी देर चलाते हुए पका लेंगे जिससे कि मूंगफली अच्छी तरीके से पक जाए। यहाँ पे मैंने ये पांच बड़े साइज़ के उबले हुए आलू ले लिए हैं, जिसे सिंपल उबाल के मैंने छील लिया है। अब मसाले में आलू डालने से पहले इसमें जाएगा आधा चम्मच भुना जीरा पाउडर, एक छोटा चम्मच गरम मसाले। ये दोनों मसाले जैसे ही आपको आलू डालने हैं उसके पहले डालें। इन मसालों को हमें ज़्यादा भूनना नहीं है। आलू डालने के पहले बस मसालों को डाल के हल्का सा चला लेंगे और उसके बाद हम इसमें आलू मैश करके डाल देंगे। इससे हमारा मसाला आलू में इक्वली स्प्रेड होता है। अगर आलू मैश करके डालने के बाद आप ये दोनों मसाले डालेंगे तो आलू में कहीं ये ज़्यादा मसाले पता चलेंगे, कहीं कम पता चलेंगे। अब आलूओं को इसी तरीके से हाथ से मैश करके डाल देंगे, क्योंकि जो समोसे का आलू होता है कहीं बड़ा पीस होता है कहीं छोटा, इक्वली मैश नहीं होता है। तो हाथ से रफली मैश करके इसे डाल देंगे और इसे मसालों के साथ अच्छी तरीके से मिक्स करके भून लेंगे। ये आलू को मसालों के साथ अच्छी तरीके से मिक्स कर दिया है। एक बार नमक टेस्ट कर लें। यहाँ पे नमक हल्का कम है तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा नमक इसमें और ऐड करूँगी। तो आप नमक ऐड करने से पहले एक बार टेस्ट ज़रूर कर लें, क्योंकि हमने पहले भी इसमें नमक डाला था। वापस से इसे हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और मीडियम फ्लेम पे लगभग चार से पाँच मिनट तक भून लेंगे, जिससे कि आलू में सारे मसालों का फ्लेवर अच्छी तरीके से आ जाए। ये पाँच मिनट हमने भून लिया है। गैस को बंद कर देंगे और इसमें धनिया डाल देंगे और धनिया को आलू के साथ अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब इसे एक प्लेट में निकाल देंगे और इसे अच्छी तरीके से ठंडा हो जाने देंगे। आलू हमारे ठंडे हो गए। अब इसमें डालेंगे आधा चम्मच चाट मसाला, आधा छोटा चम्मच अमचूर पाउडर और इसे वापस से अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। ये दोनों मसाले आप आलू भूनते वक्त भी मिला सकते हैं, बट इस तरीके से ठंडा होने के बाद मिलाने पे आलू का फ्लेवर ज़्यादा अच्छा आता है, तो आप एक बार इस तरीके से ज़रूर ट्राई करें। ये आटा को रेस्ट करते हुए एक घंटा हो गया है। इसे वापस से अच्छी तरीके से गूंथ लेंगे। ये देखिए हमने कितना टाइट डो बनाया था, ये अब हल्का सॉफ्ट हो गया है। अब इसमें से एक छोटा सा बॉल हम कट कर लेंगे।
बाकी आटे को हम वापस से ढक के रख देंगे। अगर आप उसे खुला छोड़ देंगे तो उसकी ऊपरी लेयर सूख जाएगी, तो उसे ढक के ही रखें। ये हमने एक पेड़ा सा बना लिया है, अब इसे हम बेल लेंगे। ये देखिए, ये मैंने बेल लिया है। ना तो ये बहुत मोटा है ना बहुत पतला है, आप इसकी थिकनेस देख सकते हैं। ये देखिए, अब एक नाइफ या पिज़्ज़ा कटर की सहायता से इसे इस तरीके से बीच से कट देंगे, तभी हमारे समोसे का तिकोना शेप आएगा। अब इसमें से एक पोर्शन को हम ले लेंगे। अब आपको फोल्ड करना बताती हूँ। जो कट वाला पोर्शन है इसके आधे साइड पे हम बाहर की तरफ पानी लगाएंगे और आधे साइड पे अंदर की तरफ से, और इसकी एक लेयर उठा के इसके ऊपर इस तरीके से चिपका देंगे और इसे इधर से लॉक कर देंगे और इसे अच्छी तरीके से प्रेस कर देंगे। ये देखिए, ये हमारा समोसे का शेप बन गया है। अब इसे इस तरीके से हथेली में लेके इसमें हम अपना आलू जो रेडी किया है वो डाल देंगे। आप बहुत ज़्यादा इसमें आलू ना डालें, नहीं तो Samosa खाने में अच्छा नहीं लगेगा, सिर्फ आलू आलू लगेगा। तो यहाँ पे एक चम्मच के करीब मैं इसमें आलू डाल रही हूँ। यह आलू को मैंने फिल कर लिया है। आप देख सकते हैं कि मैंने बहुत ज़्यादा आलू फिल नहीं किया है, ऊपर अभी काफ़ी स्पेस है। अब अंगूठे से इसे हल्का सा प्रेस कर देंगे और इसके चारों तरफ वापस से किनारों पे पानी लगा देंगे, जिससे कि इसका ऊपरा सिरा भी अच्छी तरीके से लॉक हो जाए और फ्राई करते वक्त ये खुले ना। इस तरीके से हल्का पानी लगा देंगे और हम इसके दूसरे साइड भी ये हल्का सा प्लेट बना देंगे इस तरीके से, जैसा आप वीडियो में देख रहे हैं, और इसे अच्छी तरीके से चिपका देंगे दोनों हाथों से अंगूठे से प्रेस करते हुए। ये हमने लॉक कर दिया। ये बन गया हमारा Samosa फ्राई करने के लिए रेडी है एकदम। ये देखिए कितना अच्छा बना है, एकदम हलवाई जैसा तिकोना शेप आया है। ये देखिए, ये एक मैंने और बना लिया। इसी तरीके से बाकी समोसे को हम बना के रेडी कर लेंगे। अब एक कढ़ाई में तेल डाल देंगे समोसों को फ्राई करने के लिए। Samosa बनाने के बाद आप इसे एक घंटे ढक के रख दें, उसके बाद ही फ्राई करें, तो इससे हमारी ऊपरी लेयर एकदम क्रिस्पी आती है। ये लगभग एक घंटा मैंने रख दिया था। अब हम इन्हें फ्राई कर लेंगे। तेल हमारा गर्म हो गया है। ये सारे समोसे डाल देंगे। हमें बहुत ज़्यादा गर्म नहीं चाहिए तेल, मीडियम गर्म होना चाहिए। और यहाँ कढ़ाई को मैं बहुत ओवर क्राउडेड भी नहीं कर रही हूँ। ये देखिए, ये एक साइड से हो गए हैं। अब हम इन्हें पलट के दूसरी साइड से पका लेंगे। अब इन समोसों को अलटते पलटते हुए एकदम क्रिस्पी होने तक हम पका लेंगे। फ्लेम हमें मीडियम ही रखना है, बहुत हाई फ्लेम पे इसे फ्राई नहीं करना है। और आप देख सकते हैं कि हमारे समोसे कितने अच्छे फूल के आए हैं। आपको बस एक बात का ध्यान रखना है कि आप समोसे बनाने के बाद उसे लगभग एक घंटे के लिए ढक के रख दें, तो इससे हमारा Samosa और भी क्रिस्पी बनता है।
ये हमारा Samosa बनके रेडी है। ये देखिए, ये कितना क्रिस्पी देखने में लग रहा है। मैं आपको दूसरी साइड से भी दिखाती हूँ। ये देखिए, ये दोनों साइड से कितना अच्छा फूल के आया है। समोसे अच्छी तरीके से फ्राई हो गए हैं, इन्हें हम निकाल लेंगे। ये एक बैच मैंने बना के रेडी कर लिया है। इसी तरीके से हम अपने बाकी समोसे को फ्राई करके रेडी कर लेंगे। मैं आपको एक Samosa तोड़ के दिखाती हूँ कि ये कितना क्रिस्पी बना है। ये देखिए, ये कितने आसानी से टूट जा रहा है। ये बहुत ही गर्म है। मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखिए, ये कितना क्रिस्पी है। आपको वीडियो में देख के समझ में आ रहा होगा। और इसकी स्टफिंग भी कितनी अच्छी है, ना तो बहुत ज़्यादा आलू है ना बहुत ही कम आलू है, और ऊपरी लेयर भी ना तो बहुत मोटी है ना तो बहुत पतली है। आप सारे स्टेप को फॉलो करते हुए एक बार ज़रूर इस समोसे को ट्राई करिएगा और अपना एक्सपीरियंस मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो उसे लाइक करना ना भूलें। हम फिर मिलेंगे एक नई इजी एंड क्विक Recipe के साथ। तब तक के लिए बाय।